जय हिंद साथियों, welcome to my YouTube channel.
पहला क्वेश्चन है कि अनुवांशिकता के जनक हैं, अनुवांशिकता के जनक हैं। देखिए ऑप्शन है ग्रेगर मेंडल बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अनुवांशिकता के जनक कौन है? तो ग्रेगर मेंडल है। तो एक का ऑप्शन है ग्रेगर मेंडल, आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दो नंबर देख लीजिए, जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? बिहार मध्य निषेध के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी उठाकर देख सकते हैं कि आपके एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो फटाफट दो नंबर का सही जवाब बताइए कि जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था। देखिए दो का ऑप्शन भी जोहानसन अगर बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जोहानसन ने किया था। मेडल आप लोग बता रहे हैं तो मेडल नहीं होगा, इसका सही जवाब ऑप्शन बी जोहानसन हो जाएगा। दो का option B will be right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न तीन नंबर देख लीजिए, निम्न में कौन सा मनुष्य का अनुवांशिक रोग है? फटाफट बताना है कि चार रोग दिया गया है, इसमें से अनुवांशिक रोग कौन सा है? अनुवांशिक रोग का मतलब क्या होता है? तो अनुवांशिक रोग का मतलब होता है पीढ़ी दर पीढ़ी, मतलब जो आपके माता पिता का माता पिता का रोग है वो हमको आ, आपको भी है, और जो आपको होगा वो आने वाले बच्चों को भी होगा। तो देखिए ये मनुष्य का अनुवांशिक रोग इसे कहा जाता है। तो अनुवांशिक रोग निम्न में से कौन है? तो तीन का ऑप्शन सी हीमोफीलिया बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। हीमोफीलिया जो होता है वो अनुवांशिक रोग होता है। हैजा, टाइफाइड, हाइड्रोफोबिया ये सब जो है अनुवांशिक रोग नहीं है, लेकिन हीमोफीलिया रोग जो है वह अनु, अनुवांशिक रोग होती है। तो तीन का अगर आप ऑप्शन सी बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लीजिए कि जेनेटिक्स नाम किसने दिया? फटाफट चार का सही सही जवाब बताइएगा कि जेनेटिक्स नाम किसने दिया। I am waiting for your answer. सही सही जवाब फटाफट बताइए कि जेनेटिक्स नाम किसने दिया। देखिए चार का ऑप्शन भी बैटसन बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। जेनेटिक्स नाम किसने दिया? तो बैटसन नामक वैज्ञानिक ने दिया, तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए जो भी क्वेश्चन करवा रहे हैं वो बिहार मध्य निषेध के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल दसवीं लेवल का क्वेश्चन है जो आपके सिलेबस में पढ़ना है। और तो चार का सही जवाब बैटसन हो जाएगा। जेनेटिक्स किसने दिया, जेनेटिक्स का नाम किसने दिया? तो जेनेटिक्स का नाम जो है बैटसन नामक वैज्ञानिक ने दिया। नेक्स्ट प्रश्न पाँच नंबर देख लीजिए, जीन विनिमय का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? फटाफट बताइएगा कि जीन विनिमय का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था। I am waiting for your answer. Gene विनिमय का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था?
तो देखिए मार्गन तथा कैपस बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। जीन विनिमय का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो मार्गन तथा कैंपस नामक वैज्ञानिक ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि पुरुष जीन संगठन होता है। पुरुष जीन संगठन सभी लोग जानते हैं और उम्मीद है कि सभी लोग का सही आंसर आएगा। पुरुष जीन संगठन होता है, फटाफट बताइए। तो सबसे पहले ये बात जान लीजिए कि पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र पाया जाता है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। पुरुष जीन संगठन होता है तो यह ऑप्शन बी हो जाएगा। एक्स वाई पुरुषों में गुणसूत्र होता है और एक्स एक्स जो है महिलाओं में गुणसूत्र पाया जाता है। तो सिक्स का पुरुषों का पूछ रहा है तो ऑप्शन बी एक्स वाई बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर यहाँ महिला का पूछता तो एक्स एक्स आपका सही जवाब होता। नेक्स्ट प्रश्न की या, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि गैमिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? गैमिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? सात का सही सही जवाब बताइएगा कि गैमिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? गैमिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? देखिए मेडल बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। गैमिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन मेडल नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो सेवन का ऑप्शन है मेडल आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने मटर के पौधा पर प्रयोग किया था। अगर क्वेश्चन पूछता है कि मेडल ने किस पौधे पर प्रयोग किया तो मटर के पौधे पर प्रयोग किया। आहार श्रृंखला या पारिस्थितिक तंत्र से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो आठ नंबर क्वेश्चन है कि प्राथमिक उपभोक्ता होता है। फटाफट बताइए कि प्राथमिक निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक उपभोक्ता है? ऑप्शन ए शाकाहारी बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। प्राथमिक उपभोक्ता होता है शाकाहारी, ऑप्शन ए शाकाहारी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो अब द्वितीय उपभोक्ता बताइए कि प्राथमिक उपभोक्ता तो शाकाहारी होता है, लेकिन द्वितीय उपभोक्ता क्या होता है? फटाफट बताइए नौ का सही जवाब कि द्वितीय उपभोक्ता क्या होता है। द्वितीय उपभोक्ता क्या होता है? तो देखिए प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी हो गया तो द्वितीय उपभो-, उप, उपभोक्ता क्या होगा? मांसाहारी होगा। जैसे मान लीजिए कि घास है तो घास को कौन खाता है? घास को मान लीजिए कि हिरन है, घास को हिरन खाता है तो हिरन को कौन खाता है? तो शेर खाता है। तो ये जो हो गया ये शाकाहारी हो गया और शेर जो हो गया मांसाहारी हो गया। सहजीविता का उदाहरण बताइए, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं अमरबेल से, कवक से, अमीबा से। तो बताइए कि सहजीविता का उदाहरण है, सहजीविता का उदाहरण है, फटाफट बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सहजीविता का उदाहरण है।
ऑप्शन ए लाइकेन बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। सहजीविता का जो उदाहरण है वो लाइकेन है। दस का ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न ग्यारह नंबर देखिए कि इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? इकोलॉजी शब्द का, इकोलॉजी, इकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? फटाफट बताइए कि इकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो इसका राइट आंसर अर्नस्ट हेकल हो जाएंगे। अर्नस्ट, अर्नस्ट हेकल ने
इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था, तो ग्यारह का ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, एक
नंबर का क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, याद आपको रखना होगा कि वातावरण एवं जीवों के संबंध के अध्ययन कहा, को क्या कहते हैं? वातावरण एवं जीवों के संबंध के अध्ययन को क्या कहते हैं? फटाफट बारह का सही जवाब बताइए। बारह का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा पारिस्थितिकी। वातावरण एवं जीवों के संबंध के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं, तो बारह का ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न तेरह का सही जवाब बताइए कि जीन बने होते हैं, डीएनए के बने होते हैं। जीन बने होते हैं तो जीन डीएनए के बने होते हैं, तो तेरह का ऑप्शन है डीएनए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जीन किसके बने होते हैं? डीएनए के बने होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, लाइकेन सहजीवी पाए जाते हैं। चार ऑप्शन अभी आपको बताएंगे, आपको बताना होगा कि लाइकेन सहजीवी कहाँ पाए जाते हैं। तो फटाफट बताइएगा चौदह का सही जवाब कि लाइकेन सहजीवी पाए जाते हैं। चलिए फटाफट बताइए कि लाइकेन सहजीवी पाए जाते हैं। देखिए शैवाल और कवक में तो आ, बिल्कुल आपका राइट आंसर है। लाइका लाइकेन जो है, लाइकेन सहजीवी किसमें पाए जाते हैं? तो शैवाल में पाए जाते हैं और कवक में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सारगासो समुद्र का नाम पड़ा, आपको बताना है कि सारगासो समुद्र का नाम क्यों पड़ा। तो देखिए सारगासो समुद्र का नाम क्यों पड़ा, इसका सही जवाब ऑप्शन सी शैवालों के कारण हो जाएगा। सारगोस सारगासो समुद्र में बहुत ज़्यादा शैवाल पाया जाता है, इसीलिए उस समुद्र का नाम सारगो सारगासो समुद्र का नाम दे दिया गया, जहाँ तक शैवाल पाया जाता है। तो अगर क्वेश्चन पूछे कि सारगासो समुद्र का नाम क्यों पड़ा, तो शैवाल के कारण सारगासो समुद्र का नाम पड़ा। ऊर्जा का पिरामिड होता है, चौरासी सौ पंद्रह के एग्जाम में इक्कीस मार्च के सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था। अगर आप चौरासी सौ पंद्रह के एग्जाम दिए होंगे या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे होंगे तो आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए ऊर्जा का पिरामिड होता है, तो ऊर्जा का जो पिरामिड होता है हमेशा जो होता है सीधा होता है, याद रखिएगा। ऊर्जा का पिरामिड पूछेगी कैसा होता है, तो हमेशा ऊर्जा का पिरामिड जो है सीधा होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए सत्रह नंबर कि निम्न में कौन अजैविक कारक है, फटाफट बताइए कि निम्न में कौन अजैविक कारक है।
तो देखिए ऑप्शन डी सभी हो जाएगा। निम्न में जो है आ, सभी जो है जल हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, ताप हो गया, सभी अजैविक कारण है। तो सत्रह का ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए कि मनुष्य में किस प्रकार के गुणसूत्र से लिंग निर्धारण होता है। मनुष्य में किस प्रकार के गुणसूत्र से लिंग निर्धारण होता है, फटाफट बताइएगा। और इस प्रश्न का उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है कि आप सही जवाब दे पाएंगे कि मनुष्य में किस प्रकार के गुणसूत्र से लिंग निर्धारण होता है। तो अठारह का सही जवाब क्या होगा? तो अठारह का ऑप्शन हो जाएगा एक्स वाई। पुरुष के गुणसूत्र पर ही मानव मनुष्य अब जो शिशु होते हैं उनका लिंग निर्धारण किया जाता है। तो मनुष्य के किस प्रकार के गुणसूत्र से लिंग निर्धारण होता है? तो एक्स वाई। और यह किसमें पाया जाता है? तो पुरुषों में पाया जाता है। प्रश्न उन्नीस नंबर देख लीजिए, सबसे बड़ा गुणसूत्र है। फटाफट बताना है कि सबसे बड़ा गुणसूत्र है। तो देखिए सबसे बड़ा गुणसूत्र जो होता है ट्रिलियम है। सबसे बड़ा गुणसूत्र किसका है? ट्रिलियम का होता है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगर क्वेश्चन पूछे कि सबसे बड़ा गुणसूत्र है तो ट्रिलियम है। अगर सबसे छोटा गुणसूत्र पूछे तो क्या बताइएगा? सबसे बड़ा तो ट्रिलियम है, लेकिन सबसे छोटा पूछे तो वह शैवाल है। सबसे छोटा गुणसूत्र शैवाल है और सबसे बड़ा ट्रिलियम है। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए कि जीन शब्द का पता जोहानसन ने कब लगाया? I am waiting for your answer. Gene शब्द का पता जोहानसन ने कब लगाया? फटाफट सही जवाब बताइए। ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या होगा? तो इक्कीस का अगर आप ऑप्शन ए उन्नीस सौ नौ बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। जीन शब्द का पता जोहानसन ने उन्नीस सौ नौ ईस्वी में लगाया। तो इक्कीस का ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए कि डीएनए की क्रियात्मक इकाई है। I am waiting for your answer. DNA की क्रियात्मक इकाई क्या है? फटाफट बताइए कि डीएनए की क्रियात्मक इकाई क्या है। तो देखिए बाईस का ऑप्शन है जीन हो जाएगा। डीएनए की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो जीन है। डीएनए की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो ये जीन है। तो बाईस का ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर की गुणसूत्रों में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थों को क्या कहते हैं? गुणसूत्रों में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थों को क्या कहते हैं? फटाफट बताइएगा कि गुणसूत्रों में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थों को क्या कहते हैं, फटाफट बताइए। ऑप्शन डी जीनोम बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। गुणसूत्रों में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को जीनोम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइएगा कि संपूर्ण जेनेटिक कोड, याद रखिएगा संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? I am waiting for your answer. संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? फटाफट बताइएगा।
संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? तो देखिए संपूर्ण जेनेटिक कोड का जो पता है वह हरगो हरगोविंद खुराना के द्वारा लगाया गया और इसीलिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। नोबेल पुरस्कार भी हरगोविंद खुराना को इसी कारण से मिला। तो संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? हरगोविंद खुराना ने। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब दीजिएगा कि हर हरगोविंद खुराना को जेनेटिक कोड का पता लगाने के लिए नोबेल पुरस्कार कब मिला? अभी आपको बताए हैं कि हरगोविंद खुराना ने जेनेटिक कोड का पता लगाया। हरगोविंद खुराना ने जेनेटिक कोड का पता लगाया और इन्हें नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो देखिए इन्हें नोबेल पुरस्कार इसी के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था। हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ अड़सठ में मिला। किसके कारण मिला? तो जेनेटिक कोड का पता लगाने के कारण इन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार मिला। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइएगा कि अनुवांशिक रोग रंग वर्णता, अनुवांशिक रोग रंग वर्णता यानी कलर ब्लाइंडनेस में रोगी किस रंग का पहचान नहीं कर पाता है? तो सही सही जवाब बताइए कि कलर ब्लाइंडनेस में, कलर ब्लाइंडनेस में जो रोगी होता है वह किस रंग का जो है पहचान नहीं कर पाता है। तो देखिए कलर ब्लाइंडनेस में लाल और हरा रंग का पहचान नहीं होता पाता है। कलर ब्लाइंडनेस जो रोगी होते हैं जिन्हें वर्णरता रोग हुआ रहता है वो लाल और हरा रंग में अंतर नहीं कर पाते हैं। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कतई जहर है कि लाइकेन सूचक होता है? फटाफट बताइएगा, कतई जहर प्रश्न है, लाइकेन सूचक होता है, लाइकेन सूचक होता है। तो इसका सही जवाब वायु प्रदूषण का हो जाएगा। लाइकेन किसका सूचक होता है? तो वायु प्रदूषण का होता है। तो 27 का ऑप्शन है वायु प्रदूषण आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का जवाब दीजिए कि जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था? जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था? फटाफट बताइए, I am waiting for your answer कि जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था? तो ये आपका चार्ल्स डार्विन ने किया था। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत डार्विन ने प्रतिपादित किया था। इसने कहा था कि परिस्थिति के अनुसार जो जीव जंतु हैं वह अपने आप को ढाल लेते हैं। जैसे अगर आप ज़्यादा गर्म प्रदेश में रहते हैं तो आपको वहाँ रहने की आदत हो गई है। कोई ज़्यादा ठंडा प्रदेश में रहता है तो वह वहाँ उसको वहाँ रहने की आदत हो गई है। मतलब पर्यावरण के अनुसार अपने आप को वहाँ व्यवस्थित करने का जो आ, व्यवस्थित करने का जो इति है, मतलब कोई भी मनुष्य मान लीजिए कि अगर आप बिहार से हैं, आप बिहार से हैं और चले गए शिमला, तो वहाँ तो ठंडा लगेगा ही ना जी, तो वहाँ दो तीन महीना रहिएगा तो आपको रहने का आदत हो जाएगा, मतलब ढालने का पर्यावरण के अनुकूल आप वहाँ हो जाइएगा। नेक्स्ट प्रश्न उनतीस नंबर बताइए कि मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या होती है। मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य में गुणसूत्रों की कुल संख्या छियालीस होती है, कुत्तों में अठहत्तर होती है। मनुष्य में पूछे छियालीस, कुत्ता में पूछे अठहत्तर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया? इसे द्विकुंडलित संरचना भी कहते हैं, द्विकुंडलित संरचना भी कहा जाता है कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल या द्विकुंडलित संरचना किसने दिया? तो यह वाटसन एवं क्रिक नामक वैज्ञानिक ने, वाटसन एवं क्रिक नामक वैज्ञानिक ने डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल प्रदान किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा अगर आपको याद नहीं है तो। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया? प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो खुराना ने किया था, हरगोविंद खुराना ने। हरगोविंद खुराना ने प्रयोगशाला में सबसे पहले डीएनए का संश्लेषण किया था। जीन कहाँ अवस्थित होते हैं? जीन अवस्थित होते हैं, फटाफट बताइए कि जीन कहाँ अवस्थित होते हैं। जीन गुणसूत्रों में होते हैं, गुणसूत्र में जीन उपस्थित रहते हैं, अवस्थित रहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए कि विकास का सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? विकास के सिद्धांत को, तो प्राकृतिक चयन का सिद्धांत हो या विकास का सिद्धांत हो, ये सभी चार्ल्स डार्विन ने प्रतिपादित किया था। तैतीस का ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा कृत्रिम हृदय का पहला प्रतिस्थापन किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए पैंतीस नंबर की वंशागति के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? वंशागति के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये अनुवांशिकी कहते हैं। वंशागति के नियमों के अध्ययन को वंशा अनुवांशिकी कहा जाता है। बायोलॉजी में इंटर में अगर आप बायोलॉजी लिए थे तो आपको डिटेल्स में मालूम होगा। पर्यावरण में अजैव अवयव का उदाहरण है। पर्यावरण में अजैव अवयव का उदाहरण है, फटाफट बताइए। तो ऑप्शन सी वायु अगर बता रहे हैं तो आपका इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्परिवर्तन का सिद्धांत क्या है?
चाहे बताइए कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था। क्वेश्चन यही है कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था। तो देखिए उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत है वह ह्यूगो डी ब्रीज ने दिया था। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? ह्यूगो डी ब्रीज ने दिया था। आज का लास्ट प्रश्न है और ये होमवर्क का क्वेश्चन है, आप सभी होमवर्क में करके आएंगे कि प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया। यह होमवर्क का क्वेश्चन है, आप सभी इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि लास्ट का अड़तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा। अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।